दोस्तों स्वागत है आप सबका। अगर आप भी हैं दो हज़ार चार से पहले के राज्य राजस्थान राज्य के कर्मचारी तो यह वीडियो आपके लिए है। क्या आप भी अपने PayManager अकाउंट में अपनी एम्प्लॉय डिटेल वेरीफाई करना चाहते हैं? तो अगर आप भी परेशान हैं इस अपडेट को लेकर तो घबराइए मत, आसानी से अपनी एम्प्लॉय डिटेल को वेरीफाई कीजिए। इस वीडियो के स्टेप्स को देखिए और आराम से अपनी employee id की डिटेल वेरीफाई कर लीजिए। सबसे पहले आपको कंप्यूटर या अपने फ़ोन के अंदर गूगल क्रोम के अंदर pay manager two dot R H A dot N I C dot in पर जाना है। कुछ इस तरह से आपके सामने एक पेज खुल जाएगा। इसमें आपको अपनी employee id डालनी है और इसका पासवर्ड डालना है। अगर आपके पास में employee id और पासवर्ड नहीं है तो आप इसे सेट भी कर सकते हैं। मेरे पिछले PayManager के वीडियो आप देख लेंगे, जो मैं डिस्क्रिप्शन में उनके लिंक दे दूंगा। तो आपको अपने यूज़र नेम पासवर्ड को डालकर नीचे कैप्चा डालिए और एम्प्लॉय को सेलेक्ट करने के बाद लॉगिन कर दीजिए। लॉगिन करते ही कुछ इस तरह से आपके सामने पेज खुल जाएगा। आप देख सकते हैं मैंने इसे लॉगिन किया है। ये पेज खुल चुका है और इस पेज के अंदर आप employee detail के ऊपर एम्प्लॉय कॉर्नर पर जाकर आप लॉन्ग प्रेस करेंगे तो ये मेनू खुल जाएगा आपके मोबाइल में और आपके कंप्यूटर में तो आसानी से खुल ही जाएगा। अब नीचे आप देखिए वेरीफाई employee detail जो आ रही है उस पर क्लिक करेंगे और आपका पेज इस तरह से खुल जाएगा। यहाँ पर कुछ डिटेल्स आपकी जो पहले से अपडेट होंगी वो ऑटोफिल आएंगी और आपको यहाँ पर अपडेट करना है आपका ईमेल आईडी और G P F number, G P F खाते का नंबर आपको यहाँ पर एडिट करना है। आप जाएंगे ईमेल आईडी पर, ईमेल आईडी को यहाँ पर आप टाइप करके एडिट कर दीजिए और अपडेट कर दीजिए। इसके साथ ही दोस्तों अगर आप भी ऐसे ही वीडियो, इसकी प्लेलिस्ट बनी हुई है दूसरे PayManager के कैसे पासवर्ड बनाते हैं इसकी जानकारी लेना चाहते हैं तो मेरी मेरे चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर PayManager की जो प्लेलिस्ट है उसमें जाकर आप देख पाएंगे। ऐसे ही इससे संबंधित जो भी अपडेट होगी, जो भी नए नए इसमें बदलाव होंगे उसकी जानकारी मैं इस चैनल पर देता रहूंगा। तो आप हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कर दीजिए, दोस्तों को शेयर कर दीजिए ताकि उनके भी काम आ जाए। आप देख सकते हैं जीपीएफ नंबर की यहाँ पर डिटेल आपको भरनी है, यहाँ पर ईमेल आईडी भरनी है और इसे अपडेट कर देना है और आपका employee id यानी कि आपका employee detail वेरीफाई हो जाएगा। आपके नंबर पर ओटीपी आएगा, ओटीपी को वेरीफाई करना है आपको और फिर ये आपका प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा।
दोस्तों इससे संबंधित आपके कोई सवाल है तो नीचे कमेंट कर दीजिए। हो सके जितना मैं जान जान पा रहा हूं या जानता हूं वो आपको मैं बता सकूं, यही मेरा उद्देश्य है इस वीडियो का। तो दोस्तों यहीं पर इस वीडियो को समाप्त करते हैं। आशा करता हूं आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद।